Navin Patnaik ने नीतीश कुमार को खाली हाथ ऐसे लौटाया कि नीतीश कुमार को मीडिया वालों से जवाब देने में भी लाज लग रहा था। यह बात तब खूब चर्चा में है। चर्चा चल रही है कि Navin Patnaik ने नीतीश कुमार को अच्छा खाना खिलाया, उनको लंच पर बुलाकर खाना पीना कराया, लेकिन Navin Patnaik ने नीतीश कुमार को इनकार कर दिया, कहा कि हम आपके साथ नहीं हैं, आप जो गठबंधन बना रहे हैं, महागठबंधन आप तैयार कर रहे हैं, हम उसका हिस्सा नहीं है। और इसके बाद नीतीश कुमार को वहां से Navin Patnaik Odisha के मुख्यमंत्री ने चुपचाप लौटा दिया। और नीतीश कुमार वहां पे जब मीडिया वालों से बातचीत करते हैं तो इस बात को बार-बार इनकार करते रहे कि हम Navin Patnaik से राजनीतिक मुद्दे पर बातचीत करने आए थे। Navin Patnaik ने कहा कि गठबंधन को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है। कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार वहां पर बातचीत करने गए, लेकिन Navin Patnaik ने एकदम इनकार कर दिया, कहा कि हमको कोई बात नहीं करना है, गठबंधन में हम नहीं आ रहे हैं, हम आपके मुहिम के साथ नहीं है। और Navin Patnaik ने वहां से सरकारी जमीन देकर इनको वापस लौटा दिया। अब सरकारी जमीन कैसा, और जो उड़ीसा की सरकार है, मुख्यमंत्री है Navin Patnaik, उन्होंने नीतीश कुमार को मुफ्त में सरकारी जमीन देकर वापस क्यों लौटाया, इसके बारे में भी आगे हम आपको बताएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहली बात कही जा रही है कि नीतीश कुमार का जो Navin Patnaik है, इनसे बड़ा पुराना रिश्ता रहा है, लेकिन तमाम रिश्तों को Navin Patnaik ने एक किनारे रख दिया और राजनीतिक तौर पर नीतीश कुमार जो बातचीत करने गए थे उसको सिरे से खारिज कर दिया। आप याद कीजिए, ममता बनर्जी से नीतीश कुमार मिलते हैं, मिलने के बाद वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है। ममता बनर्जी और नीतीश कुमार दोनों लोग कहते हैं कि हम साथ साथ हैं। लखनऊ याद कीजिए, अखिलेश यादव, वहां पर दोनों लोग कहते हैं कि सबको साथ आना चाहिए। ऐसे ही Navin Patnaik से मुलाकात करने जाते हैं, Navin Patnaik मना कर देते हैं, कहते हैं कि आप रहने दीजिए, हम आपके साथ नहीं आ रहे हैं। इसके बाद नीतीश कुमार आते हैं बाहर, मीडिया वाले सवाल पूछते हैं कि आपके जो विपक्षी महाजुटान को लेकर आप प्रयास कर रहे हैं, इसमें क्या हुआ, Navin Patnaik ने क्या जवाब दिया, तो नीतीश कुमार कहते हैं छोड़िए ना ये सब बात, हम तो व्यक्तिगत तौर पर मिलने आए थे। और इसी के बाद अंदाजा लग गया कि Navin Patnaik ने नीतीश कुमार को मना कर दिया है। और तभी Navin Patnaik ने बोल भी दिया कि गठबंधन को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है, नीतीश कुमार हमसे जमीन मांग रहे थे, हमने इनको कहा कि ठीक है, उड़ीसा की सरकार आपको मुफ्त में जमीन दे रही है। अब समझिए जमीन वाला मामला। दरअसल नीतीश कुमार जो उड़ीसा में पूरी जगह है उस पूरी जगह पर जमीन मांग रहे हैं, कह रहे हैं कि अब बिहार सरकार को मुफ्त में जमीन दीजिए, हम वहां पर बिहार भवन बनवाना चाहते हैं, क्योंकि वहां पर बिहार के जो लोग हैं वो बड़ी संख्या में रहते हैं। और Navin Patnaik ने कहा कि हम जमीन दे रहे हैं, लेकिन राजनीतिक तौर पर जो आप गठबंधन कर रहे हैं, जो आप पूरी की पूरी कोशिश में लगे हैं, उसमें हम आपके साथ नहीं हैं। और मुफ्त में जमीन देकर नीतीश कुमार को Navin Patnaik ने कहा जा रहा है कि वापस लौटा दिया। और जो नीतीश कुमार का मुहिम था उसको तगड़ा झटका नीतीश कुमार के जो परम मित्र, पुराने मित्र हैं Navin Patnaik, उन्होंने ही दे दिया। इधर भारतीय जनता पार्टी पहले से ही इस बात को कह रही थी कि Navin Patnaik जी नीतीश कुमार का साथ क्यों देंगे, कभी नहीं देंगे। और Navin Patnaik ने बाकायदा इस चीज पर मुहर लगा दी कि हम नीतीश कुमार के साथ 2024 के चुनाव में नहीं है। और एक प्रकार से कहिए कि नीतीश कुमार मीडिया वालों के सामने इस बात को जैसे छुपा रहे थे, उस पर कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार जब सवाल सुन रहे थे गठबंधन को लेकर, महागठबंधन को लेकर, तब Navin Patnaik के सामने उनको जवाब देने में लाज लग रहा था, क्योंकि वो गए थे इसी विश्वास के साथ कि Navin Patnaik से हम बोलेंगे तो Navin Patnaik हमको मना नहीं करेंगे। लेकिन Navin Patnaik ने एक झटके में सारा सपना नीतीश कुमार का तोड़ दिया और मना कर दिया और कह दिया कि हम राजनीतिक तौर पर कोई चर्चा नहीं करेंगे, और जमीन देकर के मुफ्त में वापस भेज दिया नीतीश कुमार को। अब आगे देखिए कि और क्या कुछ होता है। लेकिन नीतीश कुमार चाहे जो भी कहें कि हम व्यक्तिगत तौर पर मिलने आए थे, लेकिन इसकी सच्चाई यही है कि नीतीश कुमार तमाम नेताओं से मिलने जा रहे हैं। आपको पता है तमाम नेताओं से मिलने के बाद मीडिया में आकर बातचीत करते हैं, दोनों नेता वहां पर रहते हैं जिस नेता से मुलाकात करने जाते हैं, और वहां पर खुले तौर पर ऐलान किया जाता है कि हम सब 2024 में साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन Navin Patnaik ने वापस खाली हाथ लौटा दिया है। अब आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ होता है। नीतीश कुमार की जो मुहिम है, जो विपक्ष के तमाम दलों को एकजुट करना चाह रहे हैं, वो मुहिम कहां तक पहुंचती है, जो भी आगे और जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।